ठियोग विधानसभा क्षेत्र में जल संकट की किल्लत को लेकर ठियोग की जनता के साथ माकपा विधायक राकेश सिंघा प्रमुख अभियंता स्वास्थ्य के कार्यालय पर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ गए हैं और सरकार को चेतावनी देते हुए उन्होंने कहा है कि जब तक उनके क्षेत्र में पानी मुहैया नहीं करवाया जाता, तब तक ये धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। राकेश सिंघा ने आगे कहा कि किसी भी सरकार का पहला दायित्व जनता को पानी मुहैया करवाना होता है और लोगों का भी संवैधानिक अधिकार भी है।
सर, क्या मुख्य मांगे रही?
देखिए, मुख्य मांग तो अब किस रूप में कहें, असल में आप जानते हैं किसी भी चुनी हुई सरकार का दायित्व है, जिम्मेवारी है, संवैधानिक कार्य है सरकार का। जब सरकार शपथ लेती है तो उसको शपथ लेनी पड़ती है संविधान की। और पीने का पानी आर्टिकल 21 में जीने के अधिकार में शामिल है, लेकिन सरकार और सरकार का तंत्र हिमाचल प्रदेश में पीने का पानी उपलब्ध नहीं करा पा रही है। आप याद करें 2016 में फरवरी के माह में हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय ने आदेश दिए थे हिमाचल प्रदेश की सरकार को कि स्वच्छ पीने का पानी उपलब्ध कराया जाए, और आदेश देते समय ये कहा कि आप सुनिश्चित करो, स्टैट्यूटरी कमेटी गठित करो, स्टैट्यूटरी कमेटी जिसमें लायक आदमी हो और वो लायक आदमी हिमाचल प्रदेश में स्वच्छ पीने का पानी दे सके शिमला शहर को छोड़कर। लेकिन उस 2016 के ऑर्डर के बाद आज तकरीबन तकरीबन तीन साल पूरे हो गए हैं। अगर आप ठियोग के इलाके में जाएंगे, बुरे हाल है, बुरे हाल। एक लाख दस, एक लाख दस हजार की आबादी है ठियोग की, लेकिन आज हालात ये है कि आज ये दस फीसदी जनता को भी पानी नहीं मिल रहा। कैसे मिलेगा? 65 परसेंट, पैंसठ फीसदी पद खाली पड़े हैं। सरकार को कोई चिंता नहीं, आईपीएच विभाग को कोई चिंता नहीं। टैंक फटे पड़े हैं, पाइपें टूट गई है। दो वर्ष में एक भी पाइप नहीं आई, अठारह में नहीं आई, उन्नीस में नहीं आई, जो आधे इंच की पाइप होती है जो मेन सप्लाई करती है। तो मुझे बताएं, हाई कोर्ट का ऑर्डर कैसे सरकार इंप्लीमेंट करेगी? कर नहीं सकती है। तो इसलिए हम यहां पर मोर्चे में बैठ गए हैं और हमने मन बना दिया है, जो मर्जी, अगर सरकार और सरकार का तंत्र भर्ती नहीं करेगा, पाइप प्रोवाइड नहीं करेगा, और जो स्कीमें हैं सुचारू रूप से नहीं चलाएगा तो इस दफा का विधानसभा का सत्र भी यही लगने वाला है। ये फैसला कर ले कि इन्होंने क्या करना है। हमने अपना मन पक्का बना दिया है, ये लड़ाई होगी, ये संघर्ष आगे चलेगा और सरकार की इस दिशा को, आईपीएस की इस दिशा को जो नकारात्मक सोच में चल रही है, जो नव उदारवाद की नीति के आधार पर चल रही है, उसको बदल कर छोड़ेंगे और लोगों को स्वच्छ पीने का पानी उपलब्ध कराने का कार्य हम इस लड़ाई के जरिए करेंगे।
प्रधान ग्राम पंचायत देवरीघाट।
क्या प्रमुख मांगे हैं?
हमारी मुख्य मांगे सबसे पहले तो पीने के पानी को लेकर हम आए हैं। हमारी पंचायत में ये जो मेरी पंचायत है ये तहसील ठियोग में बड़ी पंचायतों में शामिल है। मेरी पंचायत में नौ वार्ड है और लगभग लगभग साढ़े पाँच सौ परिवार से ज़्यादा परिवार मेरी पंचायत में है, परिवार रजिस्टर में है। और जो आज हम यहाँ ईएनसी साहब के बाहर पिछले कल से अपनी बात को रखने के लिए आए हैं, उनमें मुख्य है पीने का पानी। आप समझ रहे हैं कि ये मौलिक अधिकारों की सूची में शामिल किया गया है। जीने के अगर आदमी को ज़िंदा रहना है तो पीने का पानी उसके लिए बहुत ज़रूरी है। आप समझते हैं कि ठियोग का जो इलाका है, हमारी पंचायत है, उसमें नौ वार्डों में मैं आपको बता रहा हूँ, जुनोग एक उसमें वार्ड है जहाँ एक वो क्या नाम टैंक बना हुआ है। पिछले कल भी उसमें ये न्यूज़ नाइन वाले जो है अपनी वो वो क्या नाम खबर छाप रहे थे, उसमें उन्होंने शामिल किया कि उन्होंने दिखाया कि किस तरीके से जो टैंकों की स्थिति है। और पिछले तीन तीन चार चार साल से कई स्कीमें तो हमारी पंचायत में ऐसी है जहां आठ से दस साल हो गए हैं टैंक में पानी आज तक नहीं गया है। ग्रेविटी की स्कीमें मैं आपको बता रहा हूँ ऐसी है जो पिछले बीस सालों से ज़्यादा समय से है, फटी हुई पाइपें हैं, पाइपें वो क्या नाम विभाग दे नहीं रहा है, सरकार जो है पाइपें दे नहीं रही है और हम समझते हैं कि उसको बदला जाए, लेकिन सोर्स में पानी होने के बावजूद भी लोगों तक वो पानी नहीं पहुंच रहा है। और हमने ग्राम सभा के माध्यम से प्रस्ताव दिए, प्रस्ताव दिए हमने हैंडपम्प के लिए, लेकिन हमारी पंचायत में ना हैंडपम्प लगे हैं ना पाइपें आई है। जो फटे हुए टैंक है, जो डिस्ट्रीब्यूशन टैंक थे, है ना जी, ना ही उनमें कोई सुधार हुआ है। और हमारी पंचायत में बहुत बुरी कंडीशन है, पंद्रह से बीस दिनों के अंदर जो है वो लोगों को पानी मिल रहा है। उन गांव में मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो हमारे ऊंचाई वाले क्षेत्र है जिसमें नंगल देवी शामिल है, नलिया शामिल है, जघेड़ी शामिल है, देवरी घाट शामिल है, जिसमें आ, आपके बतोक शामिल है, जिसमें बझौक शामिल है, शद्दी शामिल है, जिसमें चीची शामिल है, जिसमें झिटे स्टोरेज बने हुए हैं, डिस्ट्रीब्यूशन टैंक बने हुए हैं। डिस्ट्रीब्यूशन टैंक में पानी टिकने के लिए उसमें चूहे दौड़ रहे हैं, उसमें वो हालात इतनी बदतर हो गई है। श्रेंटी खट से उठाऊ पेयजल योजना मेरी पंचायत में आती है, उसमें सेकंड स्टेज में पानी मेरी पंचायत में पहुंचता है।
Arth Parkash के लिए शिमला से अनीश चौहान की रिपोर्ट।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।